LIC IPO में जिसने अभी भी इन्वेस्टमेंट किया है उसके लिए ये न्यूज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे कि एल आई सी का आज के दिन में GMP यानी जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है, grey market price है वो क्या है। तो देखिए काफ़ी सारे लोग अभी भी अप्लाई कर रहा है। इसका जो डेट है फोर्थ मई से चालू है और नाइन्थ मई को एल आई सी का जो, अ, IPO है वो बंद हो जाएगा। तो आज के दिन में जो एल आई सी का ग्रे मार्केट प्रीमियम है, ग्रे मार्केट प्राइस है, वो 60 हो गया। ये एक्चुअली 90 रुपीज़ तक गया था, 90 रुपीज़ से ये नीचे आ गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि as per market observers LIC IPO GMP today is rupees sixty, which means grey market is expecting that LIC IPO listing would be around 1009 rupees. यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली लिखा है, ये एक्सपेक्टेशन है, which is around 6.5% higher LIC IPO price band of 902 to 949। तो एक्चुअली जो येस्टरडे था प्राइस वो एक्चुअली 90 रुपीज़ था, तो वहाँ से ये घट के अभी 6 रुपीज़ हो रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा क्रेज़ कम हुआ है और अभी हम लोग देखेंगे कि कितना परसेंट खरीदारी अभी भी हुआ है, कितना परसेंट Policyholder अभी भी LIC IPO को खरीदा है। तो यहाँ पे देखिए जो एल आई सी का Policyholder है सबसे ज़्यादा खरीदारी किया है 3.11 times, मतलब 3 गुना से भी ज़्यादा IPO को ओवर सब्सक्राइब्ड हो गया है। और ये जो स्टेटस है आप देख सकते हो मई फिफ्थ आज के दिन में 7:15 PM का ये लेटेस्ट डेटा आपको मैं दिखा रहा हूँ। जो रिटेल इन्वेस्टर्स है उन्होंने भी इसको ऑलमोस्ट वन टाइम मतलब डबल खरीदारी हो गया है। जो इंस्टीट्यूशंस है, जो बड़े-बड़े फर्म है, उन्होंने भी 4 times मतलब 0.4 times आधा टाइम्स यहाँ पे खरीदारी हो गया है। नॉन इंस्टीट्यूशंस भी 0.47 यानी आधा टाइम्स हो गया खरीदारी। और एम्प्लॉय जो है यहाँ पे देखिए लगातार खरीद रहा है 2.2 times, मतलब डबल से भी ज़्यादा ऑलरेडी खरीदा हो गया है। डबल से भी खरीदा हो गया मतलब आपके पास अगर देखिए 10 शेयर्स है तो इसका मतलब इसको 30 लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई कर चुका है। 10 शेयर है, 30 लोग कैसे मिलेगा, तो 10 शेयर्स ही मिलेगा, राइट। तो इसमें से 30 निकल के सिर्फ 10 लोगों को 10 शेयर्स मिलेगा। इसका मतलब यही है कि ज़्यादा जैसे हमारे नौकरी जो होता है गवर्नमेंट नौकरी जैसे 100 पोस्ट होता है और उसके लिए एप्लीकेशन जो होता है वो है 1 लाख, तो ऐसे ही सिचुएशन है यहाँ पे। तो बहुत ज़्यादा खरीदारी हुआ है दोस्तों, अभी अभी तक 1.3 times टोटल यहाँ पे खरीदारी हो चुका है LIC IPO के लिए। और यहाँ पे देखिए जो मेन यहाँ पे जो कुछ चीज़ें आपको फॉलो करना है, नोट करना रखना है, वो है आपका अलॉटमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एंडिंग होगा नाइन्थ मई को, अलॉटमेंट आपका फाइनलाइजेशन हो जाएगा ट्वेल्थ मई को।
आपको अगर अलॉटमेंट अगर मिल गया ना तो आपको थर्टीन या फोर्टीन मई में आपका जो डीमैट अकाउंट है वो वहाँ पे शो करेगा, ठीक है। आप ज़रूर फोर्टीन मई में आपका डीमैट अकाउंट में देखिए कि आपका IPO जो है LIC का वो आपका डीमैट अकाउंट में शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो आपको अलॉटमेंट हुआ है, अगर नहीं हुआ है अलॉटमेंट तो आपको रिफंड मिल जाएगा थर्टीन मई में। थर्टीन मई में ऑलरेडी आपको रिफंड मिल जाएगा। और लिस्टिंग जो होगा सेवनटीन मई को, seventeen May is the big day. कितना प्राइस में लिस्टिंग होगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये जो आपको पूरा मैंने इंफॉर्मेशन दिया कितना टाइम खरीदारी हुआ है, Policyholder, Institutional, एम्प्लॉय, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है। आप अगर पॉलि इस LIC IPO में अभी आप अप्लाई करने वाले हो तो ये डेटा आपको कुछ रखना चाहिए आपके पास, क्योंकि आपको जो पैसा जहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि कितना खरीदारी हो रहा है, कितना चांसेस है लिस्टिंग का। तो देखिए अभी भी जो पॉसिबिलिटीज़ है वो ट्वेल्व हंड्रेड में रुपीज़ में इसका लिस्टिंग होने का चांसेस है, उससे भी ज़्यादा हो सकता है बेस्ड ऑन GMP प्राइस। तो ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए, और अगर फर्स्ट टाइम चैनल में है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे informative and genuine stock tips मैं हर रोज़ वीडियो में डालता रहता हूँ मेरे चैनल में। Thanks for watching.